नमस्कार दोस्तों, प्यारे बच्चों, डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका होस्ट ललित स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel science plus academy पर। तो बच्चों, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, थोड़ा सा बीच में ब्रेकडाउन हो गया था, आज वापस हम अपने क्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं हमारी ये क्लास इलेवेंथ की ncert बुक की। और आज जो अपन टॉपिक लेने वाले हैं वो हमारा बायो का, ncert का, cbse का सेकंड चैप्टर है, दैट इज BIOLOGICAL CLASSIFICATION। तो बच्चों, सबसे पहले तो क्लासिफिकेशन हम क्यों करते हैं? किसी भी ऑर्गेनिज्म को, लिविंग ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई, उसको डिस्क्राइब, उसको डिफाइन करने के लिए, उसका नोमेनक्लेचर करने के बाद हम उसको वेरियस क्लासेज में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। अब जब बात आती है कि क्लासिफिकेशन, तो हमारे एक साइंटिस्ट हुए मिस्टर आर एच व्हिटेकर, उन्होंने प्रपोज्ड किया था फाइव kingdom classification। अब जब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म थे उनको उन्होंने पांच किंगडम्स में जो है फाइव किंगडम में डिवाइड किया। नेमली क्या थे? Kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। मैं रिपीट करता हूँ, kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। तो बच्चों, जब भी हम अपना ये सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे तो अब ये तो फाइव kingdom classifications हो गया। इनिशियल स्टेज पे जब क्लासीफाई किया जा रहा था तो जो एंशिएंट वे था उसमें हमने क्या किया था, लिविंग ऑर्गेनिज्म को दो ग्रुप में बांटा गया था, that is called two kingdom system of classification। और दो किंगडम कौन से बनाए गए, प्लांटी और एनिमेलिया। अब उस समय क्या था कि जैसे सिमिलर उनको बाहर से देखकर, उनकी मॉर्फोलॉजी देखकर, वो कैसे हैं, छोटे हैं बड़े हैं, शेप एंड साइज देखकर, कुछ सिमिलरिटी देखकर उनको ग्रुप्स में डाल दिया था, जाता था कि that are, uh, Plantae and that are Animalia. But R H Whittaker ने ये जो फाइव kingdom classification किया उसमें जो <clears throat> क्राइटेरिया था उसमें क्या था, सेल स्ट्रक्चर, सेल कैसी है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी, सेल्यूलर लेवल का है, टिश्यू लेवल का है, ऑर्गन लेवल का है या कैसा है। देन मोड ऑफ न्यूट्रिशन, उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है हम जानते हैं। On the basis of mode of nutrition there are many classes, just like autotroph, heterotroph and saprophytes, है ना। ऐसे कुछ पिछले कुछ वीडियोस में हमने इनके बारे में बात करी थी, ठीक है। और रिप्रोडक्शन ये कैसे करते हैं, ये भी एक क्लासिफिकेशन का बेस बना। और उनके बीच में कोई फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप्स क्या है, है ना। तो इन सब चीज़ों को लेकर व्हिटेकर ने ये जो फाइव kingdom classification का था, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया का, उसको प्रपोज किया। और आज हम जो पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन, ये वही फाइव kingdom classification है जो व्हिटेकर ने प्रपोज किया था। अब पर्टिकुलर हम लोग बात करते हैं, जो भी क्लासेज है इसके अंदर किंगडम्स है। सबसे पहला आता है kingdom Monera. अब जैसा कि हमारी एनसीईआरटी कहती है कि bacteria are the sole members of the kingdom Monera, है ना। अब ये जो मोनेरा किंगडम है, इन अनदर वर्ड हम क्या कहेंगे, किनका है, बैक्टीरिया का है, ठीक है। अब बैक्टीरिया की यदि हम बात करें तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, है ना। और हम इनके बारे में और कुछ ज़्यादा जानना चाहें तो as we know they are either harmful और important in our daily life, है ना। एक कॉमन एग्जांपल हम जब भी बायो पढ़ते हैं बैक्टीरिया के रेफरेंस में, हम लोग कर्ड का जो दही होता है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया जो है, उसका हम यहाँ पे रेफरेंस देते हैं, है ना। तो ये बैक्टीरिया है। और जब हम इन बैक्टीरिया की बात करते हैं तो सबसे पहली बात जैसी हमारी एनसीईआरटी कहती है कि बैक्टीरिया ऑक्योर ऑलमोस्ट एवरीवेयर, सभी जगह पाए जाते हैं। एंड सॉइल्स जो है जहाँ पे प्लांट ग्रो करते हैं उनमें भी बैक्टीरिया होते हैं। और एक इनकी जो सबसे बड़ा करेक्टरिस्टिक्स है वो क्या है कि ये बैक्टीरिया या इनकी कुछ स्पीसीज जो है एक्सट्रीम हैबिटेट्स जो है, एक्सट्रीम हैबिटेट्स का मीन्स क्या हुआ यहाँ पे जानना जरूरी है। एक्सट्रीम हैबिटेट का मीन्स हुआ जैसे हॉट स्प्रिंग्स है जहाँ पे टेम्परेचर बहुत हाई होता है, वोल्केरो, वोल्केनो जहाँ पे ओरिजिनेट होते हैं वहाँ पर भी ये पाए जाते हैं, स्नो में पाए जाते हैं, डीप ओशियंस में पाए जाते हैं, डेजर्ट में पाए जाते हैं। तो क्या होता है कि जहाँ कहीं भी लाइफ की जो है पॉसिबिलिटी है वहाँ पर बैक्टीरिया क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। फिर एक बात और आती है, अब बैक्टीरिया का ग्रुप हो गया हमारा मोनेरा, और इनकी हम बात करें तो इन बैक्टीरिया को चार कैटेगरी में, फोर कैटेगरी में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है या ग्रुप्ड किया गया है। अब ये जो कैटेगरी बनाई गई है बैक्टीरिया की, किसके ऊपर बनाई गई है, ये इनकी जो शेप है, इनका अपीयरेंस कैसा है, उसके बेसिस पे हमने बैक्टीरिया की फोर कैटेगरी जो है बनाई है। कौन-कौन से हो सकते हैं, हमारी ncert बुक को हम देखें। सबसे पहले आते हैं स्फेरिकल बैक्टीरिया, इनको हम क्या कहते हैं, कोकस कहते हैं, है ना। शेप कैसी होती है, स्फेरिकल होती है, so why they are called coccus bacteria. अब उनकी शेप अगर रोड जैसी है, रोड शेप्ड है, छड़ के जैसे हैं, then they are called bacillus, है ना। हमने बात करी थी अभी कर्ड की, कौन से बैक्टीरिया है, लैक्टोबैसिलस, माइंड में आना चाहिए। इनकी स्ट्रक्चर कैसी होगी, रोड लाइक स्ट्रक्ट, स्ट्रक्चर जो है रोड शेप्ड स्ट्रक्चर होगी। देन कोमा शेप्ड, कोमा जो हम लोग एक लगाते हैं, अ, लिखते समय, उस शेप में है तो उनको हम विब्रियम बोलेंगे। और स्पाइरिलम मीन्स शेप कैसी होगी, स्पाइरल शेप इनकी जो है होती है। तो अगेन जब five kingdom classification पढ़ते हैं तो सबसे पहला किंगडम कौन सा आता है, मोनेरा किंगडम। किसका है, बैक्टीरिया का है। कहाँ पाए जाते हैं, ऑलमोस्ट हर जगह ये बैक्टीरिया जो है पाए जाते हैं। एक्सट्रीम हैबिटेट्स में भी जो है पाए जाते हैं। फिर इन बैक्टीरिया को हमने क्या किया, चार ग्रुप में डिवाइड किया। कौन-कौन से हो गए, जो इनकी शेप के ऊपर, अ, डिपेंड करता है कि उसको किस कैटेगरी में रखा जाए। कौन-कौन से बैक्टीरिया हो गए, कोकस हो गए, बेसिलस हो गए, विब्रियम हो गए एंड स्पाइरिलम। ठीक है, आगे जब भी हमारे चैप्टर आएँगे हम जो है इनके कुछ एग्जाम्पल्स जो है वो भी लेने वाले हैं। सो, तो ये तो पहला ग्रुप हो गया। अब एक बात आती है कि bacteria are very complex in behaviour, है ना। इनका जो बिहेवियर है बड़ा कॉम्प्लेक्सिटी लिए हुए होता है। कॉम्प्लेक्सिटी का मीन्स क्या हुआ कि अदर अदर ऑर्गेनिज्म जो है उनसे इनका कंपैरिजन करें तो the most extensive metabolic diversity इनके अंदर जो है पाई जाती है। Some of the bacteria are autotrophic, है ना, हम बात कर रहे थे बहुत सारे बैक्टीरिया ऑटोट्रोप होते हैं। ऑटोट्रोप का मीन्स क्या होता है हम जानते हैं, अ, they represent the process of photosynthesis, है ना, अपना न्यूट्रिशन खुद बनाते हैं in the presence of sunlight. Then some of them are, जैसा कि हमारी बुक कहती है, अ, अब अगर हम बात करें ऑटोट्रोप की तो उनमें से क्या होते हैं, कुछ तो फोटोसिंथे-, सिंथेटिक होते हैं, मीन्स सनलाइट से अपना न्यूट्रिशन बनाते हैं, और some of them are chemosynthetic. Chemosynthetic का मीन्स क्या हुआ, कुछ केमिकल्स की प्रेजेंस में उन केमिकल्स की हेल्प से ये अपना जो है न्यूट्रिशन बनाते हैं। So they are called chemosynthetic autotrophic bacteria. अब जैसा हमारा ncert बुक कहती है, the vast majority of bacteria are heterotrophs. ज़्यादातर बैक्टीरिया जो है, मोस्टली बैक्टीरिया जो है हेटेरोट्रोफ होते हैं। मीन्स क्या हुआ, वो फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं, डिपेंड करते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए अदर जो है ऑर्गेनिक मैटर पर या लिविंग ऑर्गेनिजम्स पर। ओके, अब बात करते हैं हमारी ncert बुक में जब भी हम इस kingdom Monera को पढ़ रहे हैं और बैक्टीरिया को जब हम पढ़ रहे हैं तो इसी रेफरेंस में एक जो है टॉपिक दिया है that is called archaebacteria, है ना। तो बच्चों ये भी चीज़ जो है हमें पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़नी चाहिए। क्या है, these bacteria are special since they live in some of the most harsh habitats such as extreme salty area, है ना। अब ये ऐसे बैक्टीरिया हैं आर्की बैक्टीरिया, ऐसे एनवायरनमेंट में सर्वाइव करते हैं जहाँ पे नॉर्मली जो है, अ, अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल होता है। जैसा अभी हमने बोला कि इनमें से कुछ जो है एक्सट्रीम साल्टी एरियाज में पाए जाते हैं, है ना, सेलाइन वाटर है वहाँ पर ये पाए जाते हैं जहाँ पे, अ, वाटर में जो, अ, सोडियम क्लोराइड का जो कंटेन है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसे बैक्टीरिया जो साल्टी एरिया में पाए जाते हैं देता, डेटा आर कॉल्ड हेलोफाइट्स। क्या बोलते हैं उनको, हेलोफाइट्स। ध्यान देना।
हम पढ़ रहे हैं kingdom Monera. Monera में हमने पढ़ा बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के अंदर एक इनकी जो वेराइटी आती है आर्की बैक्टीरिया। अब जो आर्की बैक्टीरिया है वो कौन-कौन से हो सकते हैं? पहले हमने लिए हेलोफाइट्स, मींस साल्टी एरिया में जो है पाए जाते हैं। ऐसे ही कुछ बैक्टीरिया हॉट स्प्रिंग्स, गर्म पानी के झरनों में पाए जाते हैं, टेम्परेचर बहुत हाई होता है वहाँ पे। They are called thermoacidophiles, thermoacidophiles. Then कुछ जो है, अ, मार्सी एरिया जो होता है, कीचड़ वाला इलाका, दलदल वाला इलाका, वहाँ पर ये बैक्टीरिया पाए जाते हैं। They are called methanogens bacteria, है ना। अब ये मेथेनोजन बैक्टीरिया की जब बात आई है, हम बात करते हैं काउ डंग जो होता है उसमें भी मेथेनोजन बैक्टीरिया होते हैं, और काउ डंग से हम क्या करते हैं, बायोगैस का प्रोडक्शन करते हैं। बायोगैस का प्रोडक्शन करते हैं तो बायोगैस कौन सी बनती है, मीथेन बनती है। और मीथेन को प्रोड्यूस कराने में सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल कौन होते हैं, ये जो मेथेनोजन बैक्टीरिया, है ना। तो अब ये मेथेनोजन बैक्टीरिया हो गए। Then अब एक बात जो लिखी है कि हमने इनको आर्की बैक्टीरिया नाम क्यों दिया, क्या विशेष बात है, तो क्या लिखा है हमारी एनसीईआरटी में, archaebacteria differ from other bacteria in having a different cell wall structure and this feature is responsible for their survival in extreme conditions. हमने बात करी ये एक्सट्रीम हैबिटेट्स में जो है रहते हैं, तो ऐसी इनकी बॉडी में क्या खास बात है जिसकी वजह से ये इतने हाई टेम्परेचर पर भी रह सकते हैं, मार्शी एरिया में भी रह सकते हैं, सेलाइन वाटर में भी रह सकते हैं। तो इनकी जो सेल वॉल होती है वो थोड़ी डिफरेंट होती है, या हम कह सकते हैं इनकी सेल वॉल इनको रेजिस्टेंट बनाती है इस टाइप के एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने के लिए। ओके, then आगे बढ़ते हैं। Methanogens are present in the gut of several ruminant animals. Ruminant animals कौन से हो गए, उनमें एक पार्ट होता है सेलुलोज का डाइजेशन करने के लिए, that is called ruminant. जैसे काऊ है, है ना, ये जो कैटल्स हैं ये क्या कहलाते हैं, रूमिनेंट्स कहलाते हैं। तो आर्की बैक्टीरिया इनकी जो वेराइटी है मेथेनोजन, ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, in the gut of several ruminant animals such as cows and buffaloes, and they are responsible for the production of methane biogas, है ना, हमने बात करी थी। From the dung of these animals, ये डिकम्पोजिशन करते रहते हैं और एज ए रिजल्ट क्या प्रोड्यूस, प्रोड्यूस होती है, बायोगैस या मीथेन प्रोड्यूस होती है, इसीलिए तो इनको नाम दिया गया है मेथेनोजन बैक्टीरिया। तो बच्चों ये हमारा हम कह सकते हैं पहला ग्रुप है kingdom Monera. ओके, इसके अंदर हमने क्या पढ़ा? बैक्टीरिया के बारे में। बैक्टीरिया के फोर ग्रुप जो बनाए हैं इनकी शेप एंड साइज के अकॉर्डिंगली वापस रिपीट कर देता हूँ। कोकस है, बेसिलस है, विब्रियम है, कोमा शेप्ड जो होते हैं, है ना, एंड स्पाइरिलम। ठीक है, ये इनकी शेप कैसी है डिपेंड करता है। फिर हमने पढ़ा कि आर्की बैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया किनको कहते हैं? बैक्टीरिया की वो वेराइटी, वो स्पीसीज, वो बैक्टीरिया जो एक्सट्रीम हैबिटेट में अपना सर्वाइवल करते हैं। तो आर्की बैक्टीरिया कौन-कौन से हो गए? साल्ट एरिया में है तो दे आर हेलोफाइट्स, और हॉट स्प्रिंग्स में है तो दे आर कॉल्ड थर्मोसिडोफिल्स, है ना। और अगर मार्सी एरिया में है प्रेजेंट तो दे आर कॉल्ड मेथेनोजेंस जो है ये कहलाते हैं। तो ये हो गए हमारे आर्की बैक्टीरिया। देन आगे बढ़ते हैं, अगला जो टाइप आता है that is called eubacteria, है ना। पहला क्या हो गया? आर्की बैक्टीरिया। हम बात करें बैक्टीरिया के रेफरेंस में तो नेक्स्ट ग्रुप इनका कौन सा आ गया? You bacteria. सो सबसे पहली लाइन क्या लिखती, अ, कहती है हमें, क्या बता रही है? There are thousands of different eubacteria और ट्रू बैक्टीरिया। ध्यान देना इस बात पर, ये जो you bacteria हैं इनको हम क्या कहते हैं? ट्रू बैक्टीरिया भी कहते हैं। They are characterized by the presence of rigid cell wall and if motile a flagellum. The cyanobacteria also referred to as blue green algae, है ना। तो अब देखो क्या बात होगी, इनका करेक्टरिस्टिक क्या है कि इनकी सेल वॉल बड़ी रिजिड होती है, है ना, रिजिड होती है। देन फिर ये बुक हमें क्या बता रही है कि अगर ये मोटाइल है, मीन्स लोकोमोशन कर रहे हैं, मूवमेंट कर रहे हैं, तो इनके अंदर कौन सा, अ, एक जो है एसेसरी पार्ट होगा, दैट इज फ्लैजिला। दो होते हैं, सीलिया एंड फ्लैजिला। तो इनमें, इन you bacteria में ऐसा ऑर्गन क्या हो जाएगा? फ्लैजिला। देन फिर हम इनकी एक वेराइटी पढ़ते हैं साइनोबैक्टीरिया। इनको यूजुअली हम ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहते हैं। अब इनके अंदर क्या होता है, साइनोबैक्टीरिया की जो है, आ, स्पेशल बात क्या हुई, आ, they have chlorophyll A similar to green plants and are photosynthetic autotroph. तो ये जो साइनोबैक्टीरिया है, ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी है, इनमें क्या होता है, एक पिगमेंट होता है दैट इज क्लोरोफिल ए। हम जानते हैं ये क्लोरोफिल ए और किन में पाया जाता है, जितने भी ग्रीन प्लांट है जो फोटोसिंथेसिस सिंथेसिस करते हैं, ऑटोट्रोफ होते हैं, उनमें भी क्लोरोफिल ए होता है। इसी वजह से ये जो साइनोबैक्टीरिया है मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर हम क्या कहते हैं, साइनोबैक्टीरिया आर ऑटोट्रोफिक और photo sorry autotrophic and photosynthetic. Okay, the cyanobacteria are unicellular, colonial और फिलामेंटस, है ना। यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं, बहुत सारी इनकी सेल्स एक जगह एग्रीगेट हो जाती है तो ये कॉलोनी भी बना लेते हैं, ये फिलामेंटस फॉर्म में भी जो है होते हैं। फ्रेश वाटर, मेराइन और टेरेस्ट्रियल एल्गी, ठीक है। अब ये जो है फ्रेश वाटर में भी होते हैं, मेराइन वाटर में भी होते हैं और जो है टेरेस्ट्रियल मीन्स ऑन लैंड, यहाँ पर भी ये पाए जाते हैं। The colonies are generally surrounded by a gelatinous sheath, ठीक है। इनकी जो सेल्स होती है उनके बाहर एक बड़ी स्मूथ म्यूकस या जिलेटिनस जो है लेयर होती है, that is called gelatinous sheath, है ना। यही रीजन है जब ये जहाँ पर ये इनका ग्रुप होता है, कॉलोनी होती है, है ना, हम लोग वहाँ जाते हैं तो हम लोग स्लिप हो जाते हैं। क्यों? ये एक जो जिलेटिनस शीथ इनकी सेल के चारों तरफ या इनकी कॉलोनी के सराउंडिंग में जो है प्रेजेंट होती है। ओके, आगे बढ़ते हैं। They often form bloom in polluted water bodies. अब किसी वाटर बॉडी में जब ये बहुत सारा एग्रीगेट बना लेते हैं, ग्रुप बना देते हैं, तो ये वाटर क्या हो जाता है, पोल्यूटेड हो जाता है, ठीक है। एंड अब जैसा कि हमने बोला पोल्यूटेड वाटर बॉडी में जब ये इकट्ठे हो जाते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, ब्लूम बोलते हैं, है ना। एक जो है ग्रुप बन जाता है। Some of these organism can fix atmospheric nitrogen in specialised cell called heterocyst. अब इनकी जो फिलामेंटस फॉर्म है, है ना, उनमें जो है एक स्पेशल काइंड ऑफ सेल्स होती है, दैट इज कॉल्ड हेटेरोसिस्ट। तो ये क्या करती है, हम जानते हैं एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कोई भी प्लांट है या ऑटोट्रोफ है वो सीधा सीधा यूटिलाइज नहीं कर सकते, तो उसको फिक्स किया जाता है। मीन्स कॉम्प्लेक्स नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स को simple molecules just like nitrate and nitrate में कन्वर्ट किया जाता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, नाइट्रोजन के कन्वर्जन को हम क्या कहते हैं, द फिक्सेशन ऑफ नाइट्रोजन और नाइट्रोजन फिक्सेशन हम इसको बोलते हैं। ओके, तो बड़े यूजफुल हो गए। कुछ एग्जाम्पल जैसे हमें दिए हैं नोस्टोक एंड एनाबिना। ये क्या है, यू बैक्टीरिया है, सोइल में प्रेजेंट होते हैं, जहाँ पे क्रॉप का प्रोडक्शन हो रहा होता है, अगर ये वहाँ प्रेजेंट हैं तो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं और एज ए रिजल्ट हमारा क्रॉप प्रोडक्शन क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। Okay, Chemosynthetic autotrophic bacteria oxidize various inorganic substances such as nitrate, nitrite and ammonia and use the released energy for their ATP production, है ना। तो इनका जब ये हम कह सकते हैं ऑक्सीडेशन करेंगे किन का, जो इनऑर्गेनिक सबस्टांसेज है कौन कौन से, नाइट्रेट, नाइट्राइट और अमोनिया, तो इनका ऑक्सीडेशन करते हैं तो एटीपी रिलीज होती है, है ना, तो उसका ये लोग यूज करते हैं। They play a great role in recycling nutrients like nitrogen, phosphorus, iron and sulphur, है ना। तो ये क्या करते हैं, ऑल्सो जो है रिसाइकलिंग भी करते हैं, जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं, हम जानते हैं नाइट्रोजन है नाइट्राइट में नाइट्रेट में कन्वर्ट हुई और इसको जो एब्सॉर्ब किया जाता है तो फिर प्लांट बॉडी का या इनका जो, जो भी बॉडी है उसका डिकम्पोजिशन होता है, है ना, किसके द्वारा, यही जो आ, हमारे you bacteria है डिकम्पोजिशन करते हैं, तो यही सबस्टांसेस वापस क्या होते हैं एनवायरनमेंट में, सोइल में वापस क्या हो जाते हैं, रिलीज हो जाते हैं। That is also called recycling of nutrient. तो आज अपने टॉपिक में हमने क्या किया, क्लासिफिकेशन के बारे में हम बात कर रहे थे, that is called five kingdom classification. Five kingdoms कौन कौन से हो गए, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उनको हमने पांच किंगडम में डिवाइड किया, kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae, kingdom Animalia. उसमें हमने पहला किंगडम लिया kingdom Monera, और उसका जैसी हमने बात करी किसका ग्रुप है, बैक्टीरिया का ग्रुप है। सेप के जो है रेफरेंस में हमने कुछ उसके ग्रुप बनाए। देन हमने पढ़ा आर्की बैक्टीरिया क्या है, एक्सट्रीम हैबिटेट वाले बैक्टीरिया। देन हमने पढ़ा you bacteria, इनको हम ट्रू बैक्टीरिया भी कहते हैं और इनका तो बड़ा इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस भी होता है। You bacteria की हम जब बात करते हैं तो हमने रेफरेंस में साइनोबैक्टीरिया, हेटेरो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोप के बारे में पढ़ा, हमने हेटेरोसिस्ट के बारे में पढ़ा। सो, तो ये बात थी आज के हमारे वीडियो की। प्यारे बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर को हम आगे बढ़ाएंगे। रिक्वेस्ट है आपसे, चैनल Science plus academy को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं एंड जो भी कमेंट्स है बड़े यूज़फुल होते हैं, उन कमेंट के थ्रू आप अपनी क्वेरी कर सकते हैं। फिर मिलेंगे इसी क्रम को आगे बनाते हुए, ncert को लेते हुए, एंड तब तक के लिए आप सबको good bye, have a nice.